हेलो एवरिवान, मॉटिवेशनल मुवीज में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए इंटरस्टेलर मुवी को एक्स्प्लेइन करने वाले हैं जिसे हॉलिवुड की वन अप दे बेस्ट साइफाई मुवी माना जाता है ये मुवी 2014 में रिलीज हुई थी इस मुवी को एमडीवी पर 8.6 की रेटीं मिली है इस मुवी को हॉलिवुड के वन अप दे बेस्ट डायरेक्टर्स क्रिस्टफर नोलन ने डायरेक्ट किया है ये मुवी काफी जबरदस्थ है इस मुवी की स्टोरी जानने के बाद आपका दिमाग पूरी तरह से हैरान रह जाएगा अपने टाइम पर इस मुवी ने ताबर दोड कमाई की थी और इसके लिए अवार्ट्स की एक बहुत लंबी लाइन लगी थी मुवी की शुरुआत में हमें कहानी के मुख्य किरदार कूपर को दिखाया जाता है कूपर नासा में एक साइटिस रह चुका है लेकिन अब वो घर पर मक्य की खेती करता है क्योंकि इस टाइम धर्ती पर खाने की बहुत कमी होती है इसलिए सबी लोग खेती करते हैं कूपर की फैनली में उसका बेटा टॉम और उसकी बेटी मर्फ रहते है और साथ ही कूपर का ससुर भी उनके साथ ही रहता है मर्फ हमेशा कूपर को बताती है कि उसके कमरे में एक भूत रहता है लेकिन कूपर को उसकी बातों पर यकीन नहीं होता मर्फ कूपर को बताती है कि उसके कमरे में जो किताबों की अलमारी है उसमें हमेशा किताबें अपने आप ही नीचे गिर जाती है इसलिए मुझे लगता है कि यहाँ पर भूत है तबी कूपर उससे कहता है कि तुम्हारे कमरे में जो कुछ भी हो रहा है तुम्हे उस पर बहुत करीब से नजर रखनी चाहिए और तुम्हें पता लगाना चाहिए कि ऐसा क्यूं हो रहा है एक दिन कूपर अपनी फैमिली के साथ मैश देखने के लिए जाता है कूपर जल्दी से मर्फ के कमरे में जाता है तो वहाँ पर उसे फर्ष पर रेट से कुछ पैटर्न्स बने हुए दिखते हैं वो मर्फ को टॉम्हें के कमरे में सोने के लिए कहता है और खुद मर्फ के कमरे में ही रुख जाता है मर्फ के कमरे में फर्ष पर कुछ लाइन्स बनी हुई थी जिन में कुछ लाइन्स मोटी थी और कुछ लाइन्स बहुत ही पतली थी कूपर रात भर उन लाइन्स को अब्जर्व करता है और सुबा होते होते उसे पता चलता है कि वो एक secret message है जो binary language में लिखा गया है Cooper को reason समझ नहीं आता कि आखिर वो lines फरश पर बनी कैसे लेकिन वो उस binary message को decode कर लेता है उसके अंदर उसे एक जगा का location मिल जाता है वो अपनी बेटी मर्फ को लेकर उस जगा की तरफ निकल जाता है ये जगा एक secret facility होती है Cooper वहाँ अंदर चला जाता है लेकिन वहाँ पर उसे guards पकड लेते है वहाँ पर मुझूद एक robot Cooper से पूछता है कि आखिर वो यहाँ तक कैसे पहुँचा Cooper उसे कुछ भी नहीं बताता Cooper को सिर्फ अपनी बेटी मर्फ की चिंता हो रही थी तबी वहाँ पर एक खूबसूरत लड़की आ जाती है Cooper उसे अपनी बेटी मर्फ के बारे में पूछता है तबी वो लड़की उसे उसके साथ चलने के लिए कहती है वो Cooper को एक secret कमरे में ले जाती है जहाँ पर बहुत सारे लोग मुझूद थे वहाँ पर Cooper को अपनी बेटी मर्फ सही सलामत मिल जाती है वहाँ पर Cooper को अपना एक पूर्व प्रोफेसर ब्रैंड भी मिल जाता है प्रोफेसर ब्रैंड अब NASA के secret missions पर काम करते है ब्रैंड Cooper को बताता है कि ये धर्ती अब लोगों के रहने के लिए ठीक नहीं है क्योंकि दिन बदिन यहाँ का वातावरन खराब हो रहा है इसलिए एक एक करके यहाँ से जीव जन्तु गायब हो रहे है Cooper कहता है कि यहाँ आसपास ऐसा कोई ग्रह नहीं है जहाँ पर इनसान रह सकते है इस बात पर Professor Brand बताते है कि इस धर्ती को छोड़कर जाने में एलियन्स हमारी मदद करना चाहते है क्योंकि आज से 46 साल पहले उन्होंने सैटर्न ग्रह के पास एक वाम होल क्रेट किया था जिसके रास्ते हम दूसरी गैलेक्सी में जा सकते हैं और वहाँ पर एक ऐसा ग्रह डूण सकते हैं जहाँ पर इनसान जिन्दा रह सकते हैं इसलिए आज से कुछ साल पहले हमने 13 एस्टरोनोट को उस वाम होल के अंदर बेजा था प्रोफेसर ब्रैंड कूपर को बताते हैं कि उन 13 एस्टरोनोट में से हमें तीन एस्टरोनोट के भीकन से सिगनल अभी तक मिल रहा है यानि उन्होंने तीन ऐसे प्लैनेट्स को ढून लिया है जहाँ पर हम धर्तिवासियों को शिफ्ट कर सकते हैं ये प्लैनेट्स गारगेंट्टु आ नाम के एक ब्लैक होल के पास ही मोजूद हैं प्रोफेसर ब्रैंड कूपर को बताते हैं कि मैने एक टीम बनाई है जो इन तीनु प्लैनेट्स पर जाएगी और वहाँ जाकर वो पता लगाएगी उन तीन प्लैनेट्स में से इंसान के रहने के लिए कौन सा प्लैनेट ज़्यादा फेवरेबल है अगर उन्हें वो फेवरेबल प्लैनेट मिल जाता है उसके बाद मेरे पास दो प्लैन्स है प्लैन ए हम एक बहुत बड़े स्पेस्शिप में सारे इंसानों को उस प्लैनेट पर लेकर जाएंगे जिस जगा पर अभी तुम खड़े हो ये भी एक स्पेस्शिप है लेकिन इसको उड़ाने के लिए अर्थ की ग्रैविटी को बंद करना पड़ेगा इसलिए मैं एक एक एक्वेशन पर काम कर रहा हूँ उस एक्वेशन की मदद से मैं अर्थ की ग्रैविटी को कुछ देर के लिए बंद कर सकता हूँ ताकि अर्थ की ग्रैविटी बंद होने से ये स्पेस्शिप अपने आप ही हवा में तैरने लगे और हम उस प्लैनेट तक पहुंच सकें हो सकता है कि अगर मैं एर्थ की ग्रैविटी को कुछ देर तक बंद करने के लिए नाकाम हुआ उसके बाद भी मेरे पास प्लैन भी है ये टीम जो इन प्लैनेट्स को ढूनने के लिए जा रही है वो अपने साथ पाँच हजार इनसानी भृंड ले जाएंगे जब तक वो उन प्लैनेट्स का मौईना करेंगे तब तक मैं यहां एक्वेशन सॉल्व कर लूँगा अगर मैं एक्वेशन सॉल्व करने में काम्याब नहीं हुआ तो वो टीम उन पाँच हजार इनसानी भृंडों की मदद से उन प्लैनेट्स पर इनसान की रेश को आगे बढ़ाएंगे यानि इस धर्ती पर से इनसान का जीवन ख़तम हो जाएगा और उस ग्रह पर स्टार्ट हो जाएगा प्रोफेसर ब्रैन्ड कूपर से कहते है कि तुम नासा में एक पाइलेट रह चुके हो इस मिशन के लिए मुझे तुमारी जरूरत है हमें इनसानी रेश को किसी भी हाल में बचाना होगा ये बात सुनकर कूपर इस मिशन के लिए तयार हो जाता है वो मर्फ को इस मिशन के बारे में बताता है कि मैं इस मिशन पर जाने वाला हूँ और मुझे पता नहीं है कि मुझे कितना टाइम लगेगा मर्फ नहीं चाहती कि कूपर इस मिशन पर जाए इसलिए वो कूपर से नाराज हो जाती है कूपर उसे मनाने की कोशिश करता है कूपर मर्फ को एक घड़ी भी देता है उस घड़ी का दूसरा जोड़ा कूपर ने खुद पैना हुआ था ये घड़ियां एक दूसरे से कनेक्टिड थी लेकिन इसके बाद भी कूपर मर्फ को कन्विंस नहीं कर पाता और मर्फ के नाराज होते ही कूपर को वहां से जाना पड़ता है कूपर अपने घर की सारी जिम्मेदारियां टॉम को दे देता है और खुद उस स्पेशिप में बैठ कर वो ग्रह डूरने के लिए अपनी टीम के साथ निकल जाता है कूपर की टीम में अमीलिया भी होती है जो प्रोफेसर ब्रैंड की बेटी होती है इसके अलावा कूपर के साथ रॉमिली और डॉयल भी होते हैं स्पेश में पहुँचने के बाद वो अपने स्पेशिप को एक स्पेश स्टेशन के साथ डॉक कर देते हैं और उस स्पेश स्टेशन को लेकर ही वो लोग उस ब्लैक होल की तरह बढ़ते हैं जिसका नाम गारगेंट्वा है कुछ देर तक सफर करने के बाद वो लोग एक वाम होल के पास पहुँच जाते हैं जिसके जरी वो उस ब्लैक होल तक पहुँच सकते हैं वो लोग उस warm hole के अंदर घुज जाते हैं और उसके अंदर सफर करके वो लोग Gargantua नाम के उस black hole तक पहुँच जाते हैं अब यहाँ पर मैं आपको एक concept समझाना चाहूँगा कि जिस तरह एर्थ पर time अपने हिसाब से चलता है वैसे ही black hole के पास जो planets होते हैं उन पर भी time अलग-अलग तरीके से चलता है यानि जो planet black hole से जितना दूर होगा उस पर time उतना ही तेज गुजरेगा black hole के पास जो planet है अगर उस पर एक घंटा गुजरता है तो black hole से दूर planet पर उस time में कई साल भी बीच सकते हैं खैर coming back to the story अब ये सबी astronauts पहले planet पर जाने के लिए तयार हो जाते हैं जिसका नाम इन्होंने रखा होता है Miller's planet ये planet पूरा पानी से भरा हुआ होता है जिस वज़े से ये इनसानों के रहने लायक नहीं होता है इनसे पहले जो जहाँ पर astronaut आया था यहाँ पर इन्हें सिर्फ उसके जहाँ का मलबा मिलता है यानि वो astronaut यहाँ पर मारा गया था इनका एक साथी जिसका नाम रॉमिली है वो उपर स्पेस स्टेशन में ही रुख जाता है ताकि जब तक ये लोग वापस जाए तब तक वो black hole को पूरी तरह से study कर सके लेकिन अब इस planet पर पानी की उचे लहरे उठने लगती है जो आसमान को छूरे ही थी यानि ये लोग पानी में ढूपने वाले थे इसलिए कूपर उन्हें जल्दी से जहाँ पर आने के लिए कहता है इनके साथ जो रोबोट होता है वो एमिली को उठा कर जहाज की तरह भागता है तब तक लहरे उनके पास पहुंच जाती है जिस वज़ा से इनका दूसरा साथ ही डॉयल जहाज पर नहीं चड़ पाता वो पानी में ढूप जाता है लहरों की वज़ा से इनके जहाज के इंजन में भी पानी चला जाता है जिस वज़ा से जहाज स्टार्ट नहीं होता इन्हें वहाँ पर बहुत देर तक वेट करना पड़ता है कुछ देर बाद जहाज स्टार्ट हो जाता है और यह लोग वापस स्पेस स्टेशन पर आ जाते है जहाँ पर रॉमिली इने बताता है कि तुम्हें उस आइलेंड पर तीन घंटे बीच चुके हैं और यहाँ पर एक्की साल बीच चुके हैं रॉमिली अब तक बुड़ा हो चुका था उसके बाल सफेद होने लगे थे उपर के लिए उसके घरवालों से बहुत सारे मैसेजज आये थे उसके बेटे ने अब तक शादी कर ली थी उसके बच्चे हो गए थे और उसके ससुर की डेथ भी हो गई थी इतने सालों में उसकी बेटी मर्फ ने उसके लिए सिर्फ एक ही मैसेज छोड़ा था और वो भी उस दिन जिस दिन वो अपने बाप की उम्र में पहुँची थी इस मिशन पर जाने के लिए वो अभी भी अपने बाप से बहुत नाराज थी मर्फ ने भी अब नासा को जोईन कर लिया था और वो भी प्रोफेसर ब्रेंट के साथ ही काम कर रही थी प्रोफेसर ब्रेंट अभी भी उस ग्रैविटी वाली एक्वेशन पर काम कर रहे थे यहां रॉमिली ने भी ग्रैविटी पर अपना रिसर्च कम्पलीट कर लिया था मिलर्स प्लैनेट से वापस आने के बाद अब इने और दो ग्रहों पर जाना था लेकिन इनके पास इतना फ्यूल नहीं था वो लोग केवल एक ही ग्रह पर जा सकते थे इसलिए ये दो में से एक प्लैनेट पर जाने का फैसला करते हैं जहां पर कुछ साल पहले डॉक्टर मैन आया था ये प्लैनेट इने मानव जीवन के लिए ज़्यादा फैवरेबल लग रहा था इन लोगों को जरा भी अंदाजा नहीं था कि उस प्लैनेट पर इनके साथ क्या होने वाला है अब इनके आगे के सफर में कई हादसे होने वाले हैं और आगे के सफर में ही अब सारे राज खुलने वाले हैं इसलिए हमने उस पार्ट को अलग से एक्स्प्लैन किया है उस पार्ट को देखने के बाद ही आपको मूवी की सारी कहानी समझाएगी और आपके सारे confusion दूर हो जाएंगे उस पार्ट को देखने के लिए स्क्रीन पर दिख रहे वीडियो पर क्लिक कीजिए और उस पार्ट को enjoy कीजिए